Hey guys, welcome to Pharma Sansaar. आज हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के ऊपर, जिनमें से आप देख रहे हो यहाँ पर आपका tolerance, ADDICTION, DEPENDANCE, TACHYPHYLAXIS, IDIOSYNCRASY और एलर्जी। ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिनसे रिपीटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पर हम इन्हीं के ऊपर बात करने वाले हैं आज। सबसे पहले हम बात करते हैं आइडोसाइनक्रेसी की। आइडोसाइनक्रेसी क्या होती है? देखिए क्या होता है कि जैसे आपने ये पॉपुलेशन है, किसी एक ये हंड्रेड पीपल्स की पॉपुलेशन है, यहाँ पर आपको आपने एक मेडिसिन इनको दी, ठीक है, यहाँ पर एडमिनिस्टर की, सभी ने मेडिसिन खाई है, कोई भी मेडिसिन खाई है, तो यहाँ पर सभी के ऊपर इनके ऊपर पॉजिटिव इफेक्ट आएगा, लेकिन एक दो परसेंट ऐसे होंगे जिनके ऊपर इसका नेगेटिव इफेक्ट भी जाएगा। मतलब इसका कुछ अलग ही, ये मान लीजिए सर दर्द के लिए दी थी उनको ये दवाई जो थी हंड्रेड पॉपुलेशन को सर दर्द के लिए दी थी, इनका सभी का मतलब नाइन्टी एट का सर दर्द ठीक हो गया, लेकिन जो दो परसेंट थे, दो बंदे थे, उनके ऊपर कुछ और इफेक्ट आया, लाइक उनके सर दर्द और ज़्यादा हो गया, ठीक है, उनको और ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई उस मेडिसिन से, तो कुछ और ही इफेक्ट उस ड्रग का कहलाता है आइडोसाइनक्रेसी। तो यहाँ पर नेक्स्ट टर्म है टैकीफाइलेक्सिस। टैकीफाइलेक्सिस क्या होता है? टैकीफाइलेक्सिस और टॉलरेंस दो इंपॉर्टेंट टर्म है, ये दोनों एक दूसरे से कोरिलेट करती है। सबसे पहले बात करते हैं टैकीफाइलेक्सिस की। क्या होता है कि आपने मान लीजिए five hundred M G, five hundred M G और फाइव हंड्रेड एम जी, ये तीन डोज जो है, मतलब दिन में सुबह, दिन और शाम, तीन टाइम आप ले रहे हो फाइव हंड्रेड एम जी की पी सी एम, यहाँ पर पी सी एम ले रहे हो, एग्जाम्पल के तौर पर समझा रही हूँ। तो यहाँ पर तीन टाइम लिया आपने five hundred, five hundred M G की, तीन दिन तक अगर आप इसको, या फिर दो दिन तक, बहुत क्विकली ये जो है रिस्पॉन्स इसका आ जाता है आइडो ये टेकीफाइलेक्सिस के अंदर। तीन दिन के अंदर क्या होगा कि आपके जो आप पी सी एम का जो इफेक्ट था वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, डिसेंसिटाइजेशन हो जाएगी, वो अपना इफेक्ट देगा ही नहीं, बहुत रैपिडली जो है रिसेप्टर जो है डिसेंसिटाइज हो जाएंगे बार बार इसके इस्तेमाल से। अब आपका चाहे आप P C M six fifty M G दे दो या फिर आप उसको थाउजेंड एम जी दे दो, आपको जो है वो इफेक्ट शो नहीं करेगा, आपको ड्रग ही चेंज करनी पड़ेगी, आपको कुछ और ही लेना पड़ेगा, उसके अलावा कोई और ही आपको एनाल्जेसिक उसके जगह पर देना होगा, तो वो कहलाती है आपकी टेको टैकीफाइलेक्सिस। दूसरी टर्म आती है टॉलरेंस। अब टैकीफाइलेक्सिस और टॉलरेंस के बीच में डिफरेंस आप यहाँ से देख सकते हो। टॉलरेंस के अंदर क्या होता है कि मान लीजिए आपने five hundred M G, five hundred M G, five hundred M G की तीन टाइम आपने पी सी एम दी, अब आप चार पाँच दिन तक, छः दिन तक, इसमें जो है थोड़ा लेट मतलब लेट जो है इसका इफेक्ट आता है कि आप मान लीजिए आपने ले, आप एंटीबायोटिक के ले लेती है, एमोक्सिसिलिन ले रहे थे आप, तो आपको जो है पोटेशियम क्लावुलेट देनी शुरू कर देते हैं। क्यों कर देते हैं? क्योंकि आपके पास टॉलरेंस वो हो जाती है, उस ड्रग की टॉलरेंस आ जाती है। अब five hundred M G P C M थी, आपका सर दर्द प्रॉपर ठीक हो रहा था, प्रॉपर आपका फीवर भी ठीक हो रहा था, कुछ दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद, पाँच दिन बाद क्या होगा कि आपको कोई इफेक्ट नहीं शो हो, शो होगा, इस पाँच सौ एम जी से आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा, मतलब आपका ना सर दर्द जा रहा है ना आपका फीवर जा रहा है। तो आपको क्या करेंगे, सजेस्ट कर देंगे डॉक्टर कि आप जो है डोज बढ़ा दीजिए, आपकी डोज जो है हायर डोज दे देंगे जाएगी आपके, मतलब ले लीजिए एग्जाम्पल कि आपको सिक्स फिफ्टी एम जी की डोज प्रेस्क्राइब कर देते हैं डॉक्टर। तो फिर क्या होगा, आपको इफेक्ट हो, शुरू शो होना शुरू हो जाएगा उसी ड्रग से। लेकिन Tachyphylaxis के अंदर क्या था कि अब वो ड्रग शो ही नहीं करेगी, अब आपको चेंज ही करना पड़ेगा, अल्टरनेट कोई दूसरी ड्रग उसकी जगह पर देनी होगी। लेकिन टॉलरेंस के अंदर क्या होगा, आप जो है डोज बढ़ा दोगे, आप डोज दे दोगे सिक्स फिफ्टी एम जी, ठीक है। तो ये आपका एक मेजर सा डिफरेंस है कि ये बहुत ज़्यादा जो Tachyphylaxis है बहुत ज़्यादा रैपिडली आपका जल्दी दो तीन दिन के अंदर ही आपका ये आपका जो है बार बार इस्तेमाल करने से डिसेंसिटाइज हो जाएंगे रिसेप्टर, आपको ड्रग चेंज करनी पड़ सकती है। टॉलरेंस के अंदर क्या होगा कि आप पाँच छः दिन हो गए आपको कंटिन्यू एक ही ड्रग इतनी ही डोज लेते लेते, फिर आपका जो है ड्रग थोड़ा कम इफेक्ट शो करेगा, लेकिन अगर आप उसकी हाई डोज दे दोगे तो फिर वो आपका उतना ही काम करना शुरू कर देगा। तो ये थी इसका मेजर डिफरेंस था इसके बीच में, टॉलरेंस और आपका Tachyphylaxis के बीच में। नेक्स्ट टर्म आती है हमारे पास Drug Dependence और ड्रग ADDICTION। Drug Dependence और ड्रग ADDICTION का बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, इसमें कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा होता है। Drug Dependence की बात करते हैं सबसे पहले। क्या होता है कि आप जो है मान लीजिए आपको आदत है कि आपका गैस्ट्रिक बहुत ज़्यादा हो जाता है, आप सुबह लेते हो ओमेप्राजोल, पेंटोप्राजोल, जो भी आप सुबह लेते हो, आपने ओमेप्राजोल आपको लेने की आदत है कि खाली पेट मेरे को ओमेप्राजोल मैं नहीं लूँगा तो मेरे को जो है वो गैस्ट्रिक हो जाएगी। और आपका जो है अगर आपने मान लीजिए आप पिछले सात दिनों से ओमेप्राजोल ले रहे थे, आज आपने ओमेप्राजोल नहीं ली तो आपको क्या हुआ, गैस्ट्रिक हो गया, ठीक है। तो ये आपका क्या हुआ, आप डिपेंड हो, ड्रग के ऊपर डिपेंड हो, आपका अगर नहीं लोगे तो आपको गैस्ट्रिक होगा ही होगा। This is called Drug Dependence। Now ADDICTION, ADDICTION के अंदर क्या होता है कि जैसे आपके आप बार्बिचुरेट, आप एडिक्ट, एडिक्ट हो, आपको नींद की गोली, आप एडिक्ट हो, नींद ले रहे हो, लेकिन इसका जो है ADDICTION का जो है इसका तो आपको डिपेंडेंस का पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिलता था, ठीक है, आपका गैस्ट्रिक ठीक होता था। इसमें क्या होता है, कोई आपका बॉडी के ऊपर हार्मफुल इफेक्ट आएगा, नेगेटिव इफेक्ट आएगा ही आएगा, ठीक है, या तो मेंटली डिस्टर्ब हो जाओगे आप, आ, मतलब अपना मेंटली अच्छा बिहेव नहीं करना शुरू करोगे, जैसे कि आप नशे नारकोटिक्स लेना शुरू कर देता है, जैसे आप कोडेक्स का एग्जांपल ले लीजिए यहाँ पर कि कोडेक्स लेना शुरू कर देते हैं, लेकिन उसका जो है नेगेटिव इफेक्ट है, ठीक है, बॉडी के ऊपर हार्मफुल इफेक्ट भी आएगा ही आएगा। तो ये आपका ADDICTION और Drug Dependence के अंदर एक डिफरेंस है। मेजर डिफरेंस यही है कि आपका जो Drug Dependence है ये पॉजिटिव इफेक्ट देगा, लेकिन बॉडी के ऊपर पॉजिटिव इफेक्ट देगा, आपका जो है गैस्ट्रिक ठीक करेगा। लेकिन ADDICTION में क्या होगा, आपको ADDICTION है ही है, मैंने लेनी ही लेनी है तीन टाइम, मैं लूँगा ही लूँगा तीन टाइम, और नहीं लूँगा तो आपका जो है मेंटल, मेंटल हेल्थ भी जो है आपकी ख़राब हो सकती है, आप मेंटली पागल हो जाओगे, ठीक है, मेंटल इलनेस ब्रेन के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो ADDICTION का ये जो है इसका दोनों का डिफरेंस मेजर है। को मान लीजिए पीसीएम के साथ एलर्जी है, ठीक है, तो आपका लेते हो आपको रैशेज हो जाते हैं, ठीक है, सिंपल टर्म है एलर्जी, एलर्जी is allergy, आपको खाने पीने से एलर्जी है, आपको ड्रग से एलर्जी, किसी भी पर्टिकुलर ड्रग आपको आप नहीं ले सकते हो, ठीक है। आपको जो है पीसीएम पीसीएम लिया है आपने, आपको लगता है कि मेरे को रैशेज पड़ जाते हैं, मेरे को पेट में दर्द हो जाती है, वो इसका एक एलर्जिक रिएक्शन है, रैशेज हो जाएंगे, तो ये आपके एलर्जिक रिएक्शन है। किसी भी ड्रग से हो सकती है, किसी भी चीज़ से हो सकती है, वो कोई भी चाहे हर्बल है चाहे कोई भी चीज़ है, आपको ड्रग एलर्जी हो सकती है। Allergy is a simple normal term है जो कि आपको सिंपल सी समझ आ जाएगी एलर्जी किसी भी चीज़ से हो सकती है। यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट टर्म्स थी, इनसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो I hope आपको समझ आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you so much, keep learning, keep shining.